Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर सा तोरण का डिज़ाइन लेकर आई हूँ, जिसे मैंने मोती और वूल से और कैनवस से बनाया है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसके लिए क्या-क्या मोती लिया है। ये देखिए, मैंने ये ब्लू कलर और ये वाइट कलर वूल ले लिया है और ये मैंने कैनवस लिया है इस तरह का। और देखिए मोती में मैंने क्या-क्या लिया है, कौन-कौन सा कलर, और ये मैंने सुई धागा लिया है। ये देखिए मैंने ये वाइट बीड्स लिया है और ये मैंने सिल्वर कलर का कुछ इस तरह का बीड्स लिया है। और ये देखिए मैंने स्मॉल गोल्डन बीड्स लिया है और ये बिग साइज़ का गोल्डन बीड्स लिया है। और देखिए ये मैंने दो सिल्वर और गोल्डन कलर का ये देखिए इस तरीके का बीड्स लिया है। तो चलिए अब हम आपको बनाना बताते हैं कि हमें इसे बनाना कैसे है। और ये देखिए यहाँ पे मैंने कुछ ग्रीन और रेड कलर का भी बीड्स ले लिया है। आप अपने हिसाब से जो भी कलर का बीड्स लेना चाहें ले सकते हैं। ये देखिए अब हम ये कैनवस लेंगे और इसमें हमें सुई में धागा डाल के वूल डालकर ले लेना है। अब देखिए इसके बीच से हमें इस तरह से इसे बनाना है, तो इसे हमें धागे को बाहर कर लेना है। अब इसके बाद देखिए हमें इसके फर्स्ट वाले लूप में, ये देखिए ये जो ऊपर साइड में फर्स्ट लूप है, यहाँ से डालकर धागे को फिर नीचे से सेकंड लूप में हमें सुई को बाहर निकालना है। ये देखिए इस तरह से ऐसे ही हमें इसे देखिए बनाना है। फिर ऐसे ही हम नेक्स्ट लूप में डालेंगे, उसके बाद नीचे से थर्ड लूप से हम सुई को बाहर कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये हमारा, इसी तरह से हमें इस कैनवस को ऐसे ही भरना है वूल से। फिर देखिए ऐसे ही हम ऊपर से एक एक में ऊपर की तरफ से डालते हुए नीचे की तरफ से सुई को ऐसे बाहर करेंगे तो ये हमारा अच्छे से देखिए ये बनता जाएगा। फिर ऐसे ही देखिए हमें नेक्स्ट में फिर से ऐसे डालना है। फिर ऊपर के नेक्स्ट लूप में हमें इस तरह से सुई को डालना है। ये देखिए इसी तरह से हमें इसे कैनवस में ऐसे वूल को भरते हुए ऐसे ये डिज़ाइन बनाना है। ये देखिए इसी तरह से हमें इसे बनाते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए अब हम जो ऊपर वाला सबसे लास्ट वाला लूप है उसमें हमें तीन बार एक ही लूप में बनाना है इसे। ये देखिए ये, ये लास्ट वाला लूप है, इसमें हमें दो बार बनाना है। ये देखिए इस तरह से एक, फिर हमें उसी में जगह पे फिर से ऐसे सुई को डालना है। ये देखिए इस तरह से, और फिर नेक्स्ट लूप में हम ऊपर के नेक्स्ट लूप में डालेंगे। ये देखिए जो सीधा है, फिर उसी जगह से हम सुई को ऐसे बाहर निकाल लेंगे उसके नीचे वाली लाइन से।
अब देखिए जैसे मैं आपको इस साइड बताई हूँ कि हमें हर एक लाइन में ऊपर की तरफ जाना है। अब यहाँ पे देखिए अब ऊपर से हमें नीचे की तरफ आना है। इस साइड से हमें ऊपर की तरफ से जाना था और उस साइड से हमें नीचे की तरफ से देखिए इस तरह से बनाना है। ये देखिए अब नेक्स्ट वाले में ये ऊपर की तरफ हम नेक्स्ट वाले में डालेंगे इस तरह से। देखिए इसी तरह से हमें इसे पूरा बनाना है। आप अगर ध्यान से वीडियो को देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा कि इसे हमें भरना कैसे है। ये देखिए फिर से ऐसे नेक्स्ट में ऐसे ही हमें ये पूरा भरना है। फिर ऐसे ही देखिए नेक्स्ट में हम फिर से ऐसे डालेंगे, फिर लास्ट में दूसरी लाइन में इस तरह से हम इसे बाहर निकाल लेंगे। अब देखिए ये लास्ट बचा है एक, तो हम इस तरह से डाल के और लास्ट में यहाँ पे इस वाले में इसे बाहर करेंगे। ध्यान से देखिए, देखिए इस तरह से हमें ये पूरा ऐसे ही जैसे मैंने आपको ये फर्स्ट भर के दिखाया है सेम इसी तरह से हमें पूरा भर लेना है। तो देखिए मैंने ये लास्ट में देखिए इस तरह से हमने ये बना लिया है। देखिए सेम उसी तरह से मैंने ये चारों ऐसे ही भर लिया है। जो छोटा वाला पत्ती है उसे हम ब्लू कलर से भरेंगे और ये बिग साइज़ की जो पत्तियां हैं इसे हमें वाइट कलर से भर लेना है। तो देखिए मैंने ये वाइट कलर से पूरा चारों पत्ती को जैसे मैंने आपको भर के दिखाया था सेम उसी तरह से भर लिया है। अब यहाँ पे देखिए इस तरह से हमें वूल को नॉट लगाते हुए कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से इसमें एक दो नॉट हमें अच्छे से लगा देना है। बस ध्यान रखना है हमें इसे तेज़ी से नहीं खींचना है, नहीं तो ये कैनवस फट सकता है। ये देखिए अब हमें इसे कट कर लेना है। और देखिए ये हमारा एक हमने ये भर लिया। अब यहाँ पे हमने ये ब्लू कलर का वूल ले लिया है धागे सुई में डाल के। अब देखिए जैसे मैंने आपको ये फर्स्ट वाला बन, बना के दिखाया था सेम उसी तरह से हमें ये सेकंड वाला भी बना लेना है। ये देखिए ऐसे ही हमें ऊपर की तरफ से एक एक बनाते हुए फिर ऐसे नीचे की तरफ से आना है। और बीच में हमें ये जो सबसे फर्स्ट वाला लूप होता है उसमें हमें दो बार भरना है एक ही जगह पे। ये देखिए इसी तरह से जैसे मैंने ये बताया है आपको सेम उसी तरह से हमें वहाँ पे ऐसे दो बार भर लेना है और इसी तरह से हमें इसे ये पूरा बना लेना है। देखिए फिर नेक्स्ट में ऐसे डालना है, फिर ऐसे नेक्स्ट में अब देखिए फिर एकदम ऊपर वाले में देखिए। तो देखिए फ्रेंड, जैसे हमने ये वाइट कलर में बीच में हमने ये दो बार बनाया था, सबसे ऊपर वाले लूप में एक ही जगह पे दो बार। अब ब्लू कलर से हमें सबसे ऊपर वाले लूप में नहीं बनाना है, यहाँ पे हमें स्किप कर देना है। फिर देखिए नेक्स्ट लाइन से इस तरह से हमें डालते हुए उस साइड का ऐसे बनाकर कंप्लीट कर लेना है। फर्स्ट लाइन को हमें इस ब्लू कलर वाले लाइन में स्किप कर देना है। ये देखिए इसी तरह से हमें ये पूरा ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए मैंने ये सेम उसी तरह से ऐसे तीन भर लिया। अब फिर सेम उसी तरह से हमें ये चौथा भी ऐसे ही बनाकर कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए मैं आपको जैसे मैंने ये फर्स्ट बना के दिखाया था, सेम उसी तरह से मैं आपको ये लास्ट वाला भी बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, सेम उसी प्रोसेस से मैंने ये लास्ट वाला बनाकर वूल को कट कर लिया है। और ये देखिए ये हमारा चारों ऐसे ही बन गया है। और देखिए ये लास्ट में हमने जो ऊपर ऊपर से बॉर्डर है, अब हमें इसे देखिए क्रोशिया से बनाना है। देखिए इस तरह से हमें वूल को ले लेना है और फर्स्ट वाले लूप में इस तरह से हमें क्रोशिया को ऐसे देखिए डालकर नॉट बाँध देना है। ये देखिए धागे को इस तरह से बाँध लेना है जिससे ये खुले नहीं। अब देखिए इस तरह से हमें इसमें क्रोशिया को इस तरह से देखिए डालते हुए ये थोड़ा टाइट रहेगा, हमें थोड़ा सा ये देखिए इस तरह से इसे ऐसे निकालते हुए ऐसे डबल सॉरी सिंगल क्रोशिया से ये बॉर्डर बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फिर ऐसे नेक्स्ट लूप में फिर ऐसे एक बार हाफ डबल क्रोशिया करना है। फिर ऐसे ही नेक्स्ट लूप में फिर से ऐसे ही एक बार हाफ डबल क्रोशिया करना है इस तरह से। फिर ऐसे ही नेक्स्ट लूप में फिर से इसी तरह से हर एक लूप में हमें एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया करते हुए इसका बॉर्डर बनाकर कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए ये थोड़ा टाइट है, हमें थोड़ा सा ताकत लगाते हुए इसे बनाना है। ये देखिए नेक्स्ट लूप में फिर से ऐसे ही हाफ डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट लूप में फिर से ऐसे ही हाफ डबल क्रोशिया। इसी तरह से हमें ये पूरा ऐसे ही चारों तरफ से बना लेना है। तो चलिए मैं आपको सेम इसी तरह से पूरा चारों तरफ से बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, सेम उसी प्रोसेस से मैंने ये चारों तरफ ऐसे ही बॉर्डर बनाकर कंप्लीट कर लिया है। सेम इसी तरह से हमें 18 पत्ती ऐसे ही बनाना है। तो देखिए सेम उसी तरह से मैंने ये 18 पत्ती बनाकर कंप्लीट कर लिया है। अब इसे देखिए मैं आपको कैसे हमें इसे तोरण बना। तो देखिए फ्रेंड, तोरण पट्टी मैंने पहले से ही बनाकर ले लिया है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाकर देख लीजिएगा। तो चलिए अब हम तोरण बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने ये जो पत्ती बनाई है देखिए इस तरह से हमें तोरण पट्टी को पहले रख लेना है। फिर इसके बाद देखिए ये जो हमने पत्ती बनाई है इस तरह से हमें ऐसे फर्स्ट लाइन में इसे हम तीन पैटर्न में बनाएंगे। तो एक पैटर्न में देखिए हम पहले तीन पत्ती को लगाएंगे, फिर नीचे दो और फिर लास्ट में एक। इस तरह से देखिए हमें तीन पत्ती को फर्स्ट लाइन में रखना है, फिर हमें सेकंड लाइन में दो पत्ती को रखना है। ये देखिए इस तरह से एक और फिर एक यहाँ पे दो। अब एक पत्ती को हम नीचे ऐसे रख लेंगे तो ये तीन पत्ती देखिए हमारा इस तरह से देखिए ऐसे हमारा ये पैटर्न बनेगा। अब देखिए हमें इसे सुई धागा से एक दूसरे में ऐसे ही ज्वाइंट करना है। तो देखिए हमें इस तरह से एक दूसरे में ऐसे हर एक में एक एक को इस इस तरह से अटैच करना है। तो देखिए मैं आपको अटैच करके दिखाती हूँ कि इसे हमें कैसे सिलना है। ये देखिए इस तरह से हमें सुई धागा को लेकर एक दूसरे में ऐसे ही हमें ये देखिए सिल लेना है इस तरह से। ऐसे ही हम एक दूसरे में इसे सिल लेंगे जिससे ये अच्छे से अटैच्ड हो जाए और खुले नहीं। ये देखिए इस तरह से ऐसे एक जगह पे हम दो तीन नॉट लगाएंगे जिससे ये एक दूसरे में अच्छे से अटैच्ड हो जाए। ये देखिए फिर से ऐसे नेक्स्ट में हम फिर से ऐसे ही करेंगे। फिर यहाँ पे देखिए हमने इसे यहाँ पे ऐसे हमें सिल लेना है। फिर ऐसे ही हर एक पत्ती को हमें एक दूसरे में सिलते हुए इसे ज्वाइंट कर लेना है। तो चलिए मैं आपको सेम इसी तरह से हर एक पत्ती को नीचे वाली पत्ती को भी ज्वाइंट करके फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड सेम उसी प्रोसेस से मैंने ये तीनों ज्वाइंट कर लिया आपस में छह पत्ती को। देखिए हमें इसे उल्टे तरफ से ज्वाइंट करना है। अब इसे हमने ये सीधा कर लिया है। अब इसमें हमें देखिए मोती के साथ झालर लगाना है। तो सबसे पहले हमें झालर बना लेना है। तो देखिए टू फिंगर के ऊपर इस तरह से हमें वूल को ऐसे ही देखिए ऐसे टू फिंगर के ऊपर लपेटना है इस तरह से। ऐसे ही आप अपने हिसाब से जितना लंबा या पतला या मोटा बनाना चाहते हैं आप अपने हिसाब से इसे लपेट दीजिएगा। ये देखिए इस तरह से हमें इसमें ऐसे ही पूरी वूल को लपेट देना है। तो देखिए फ्रेंड हमने ये दस बार ऐसे ही वूल को लपेट दिया है। अब हमें इस तरह से फिंगर से बाहर कर लेना है। फिर इसके बीच में देखिए हमें एक छोटा वूल का टुकड़ा लेकर इस तरह से इसे बीच से ऐसे ही अच्छे से दो तीन बार लपेटते हुए इसे बांध लेना है। ये देखिए इस तरह से ऐसे हमें देखिए दो तीन नॉट लगाते हुए इसे बांधना है जिससे ये खुले नहीं, अच्छे से देखिए फिक्स हो जाए। अब हमें बीच से देखिए सारे वूल को कट कर देना है। ये देखिए इस साइड भी और उस साइड भी हमें दोनों तरफ से इस तरह से वूल को कट कर देना है। देखिए हमने कट कर लिया। अब जो बड़ा या छोटा वूल है उसे हमें कट करके एक बराबर कर लेना है इस तरह से।
देखिए हमने एक बराबर कर लिया। इसी तरह से हमें ये बना लेना है वाइट कलर में भी और ब्लू कलर में भी। तो देखिए उसी तरह से हमने ये वाइट और ब्लू दोनों कलर में बना लिया है। अब हमें देखिए इसे मोती के साथ इस जो हमने ये तोरण बनाया है इसके चारों तरफ ऐसे ही लगाना है झालर। तो देखिए इस तरह से हमने ये सुई में धागा डालकर ले लिया है। अब इस तरह से देखिए हमें एक झालर लेना है, उसके बीच से हमें सुई को बाहर कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हमें बीच से सुई को बाहर कर लेना है ऐसे ही। ये देखिए हमने ये ऐसे सुई डाला और बीच से हमने इसे बाहर कर लिया। अब इसके बाद देखिए हमें इसमें मोती फिरोना है। ये देखिए इस तरह से ये हमारा झालर बनेगा। अब इस तरह से हमें मोती लेकर इसमें देखिए हर एक मोती जो हमने लिया है ऐसे ही फिरो लेना है। एक गोल्डन मोती, फिर इस तरह से देखिए एक सिल्वर, फिर एक गोल्डन, फिर एक देखिए इस तरह से गोल्डन मोती बिग साइज़ का, फिर एक गोल्डन मोती स्मॉल साइज़ का, फिर ऐसे एक वाइट मोती बिग साइज़ का, फिर एक गोल्डन स्मॉल, इसी तरह से एक स्मॉल और एक बिग, इसी दो मोतियों के साथ हमें इसे बना लेना है। आप चाहें तो केवल दो कलर की मोती से भी इसे बना सकते हैं। मेरे पास ये कई सारे कलर की मोती थी तो मैंने इन सबको लगाकर बनाया है। ये देखिए इस तरह से हमें ऐसे मोती को फिरो लेना है। और लास्ट में देखिए ये ग्रीन कलर की मोती हमने लगाई है और एक जो हमने ये सिल्वर कलर की मोती ली थी कुछ इस तरह का, वो हमने लास्ट में लगा लिया है। फिर देखिए इस तरह से एक गोल्डन मोती को हमने लगाया। अब फिर इस तरह से हमने ये ऐसे सारी मोतियों को हमने ये फिरो लिया है। अब लास्ट में देखिए ये जो हमने सिल्वर मोती लिया है इसे ऐसे लगाकर अब इस तरह से देखिए ये हमारा झालर बन गया है। अब इसे हमें यहाँ कॉर्नर पे इसे ऐसे ज्वाइंट करते हुए इसे अटैच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से झालर हमें उल्टे तरफ से ही लगाना है जिससे ये आगे की तरफ दिखे नहीं। ये देखिए हमने ये लगा लिया। सेम इसी तरह से हमें एक यहाँ पे ऐसे ही एक हमने यहाँ लगाया, फिर एक यहाँ, फिर एक वहाँ, फिर ऐसे नेक्स्ट वाले पैटर्न में इसी तरह से हमें ये चारों तरफ ऐसे ही लगाकर कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए हमने ये ऐसे ही एक साइड पूरा लगा लिया है। अब जैसे हमने ये इतना लगाया है, सेम इसी तरह से हमें ये चारों तरफ से ऐसे ही पूरा लगा लेना है। तो चलिए मैं आपको लगाकर फिर दिखाती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड, सेम उसी प्रोसेस से मैंने ये एक पैटर्न में ऐसे ही पूरा झालर लगाकर कंप्लीट कर लिया है। अब जैसे देखिए मैंने ये एक पैटर्न आपको दिखाया है बना के, सेम उसी तरह से हमें ये तीनों पैटर्न बना लेना है। तो देखिए सेम उसी प्रोसेस से मैंने ये तीनों पैटर्न बनाकर कंप्लीट कर लिया है और ये हमारा बहुत ही सुंदर सा तोरण बनकर रेडी हो गया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल PRIETY MISHRA CRAFTS को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब।